बोर्ड ने 10वीं कक्षा का रिजल्ट जारी करने को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। बोर्ड की तरफ से मैट्रिक का रिजल्ट दोपहर डेढ़ बजे जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट घोषणा की जानकारी बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट www.biharboardonline.bihar.gov.in पर 30 मार्च को ही साझा कर दी गई थी, जिसमें कहा गया था कि रिजल्ट 31 मार्च को दोपहर डेढ़ बजे जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट के आते ही छात्रों को डर सताने लगता है। कुछ सब्जेक्ट में उम्मीद के मुताबिक नंबर ना आने पर छात्र निराश हो जाते हैं। वहीं किसी सब्जेक्ट में फेल हो जाने पर उन्हें और भी बड़ा झटका लगता है। लेकिन ऐसे में फेल होने वाले छात्रों को बोर्ड पास होने का एक और मौका देगा। स्टूडेंट्स को पास होने के लिए 33% अंक हर सब्जेक्ट में पाने होंगे। इससे कम अंक पाने वाले छात्रों को बिहार बोर्ड एक अतिरिक्त मौका देगा। यानी कि अगर कोई स्टूडेंट एक या दो विषय में फेल होता है तो वो कंपार्टमेंट की परीक्षा दे सकेगा। बोर्ड की तरफ से कंपार्टमेंट का शेड्यूल रिजल्ट के बाद जारी किया जाएगा। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट तीन विषय में फेल होता है तो उसे फेल ही माना जाएगा, क्योंकि कंपार्टमेंट सिर्फ दो विषय में फेल होने वालों के लिए ही है। वहीं अगर कोई छात्र अपने नंबर से नाखुश है तो वो स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकेंगे। हालांकि स्क्रूटनी के बाद आने वाले अंक को ही फाइनल माना जाएगा। स्क्रूटनी और कंपार्टमेंट के लिए छात्रों को अलग से रजिस्ट्रेशन अमाउंट देना होगा। आइए अब आपको वेबसाइट पर कैसे रिजल्ट देखना है ये भी बता देते हैं। सबसे पहले BSEB की आधिकारिक वेबसाइट bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाएं। होम पेज पर उपलब्ध बिहार बोर्ड 10वीं रिजल्ट 2024 के लिंक पर क्लिक करें। एक नया पेज खुलेगा। यहां उम्मीदवारों को कुछ डिटेल जैसे कि नाम, रोल नंबर आदि भरनी होगी। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करें और आपके सामने परिणाम प्रदर्शित हो जाएगा। याद रखें कि परिणाम जांचें और पेज डाउनलोड जरूर करें। आगे की आवश्यकता के लिए इसकी एक हार्ड कॉपी भी अपने पास जरूर रखें। वहीं अगर वेबसाइट हैंग हो जाए तो बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट एसएमएस द्वारा पाने के लिए आपको कुछ आसान से स्टेप्स को फॉलो करना है। आपको बस ब्लॉक लेटर्स में बिहार 10 स्पेस अपना रोल नंबर टाइप करना है और इस मैसेज को 56263 पर भेजना है और बस कुछ ही सेकंड में रिजल्ट आपके फोन पर एसएमएस के जरिए प्राप्त हो जाएगा। इस खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म।